प्रधान है, थाना पुलिस है, थाना पे जाने के बाद तो ऋषिकेश यादव हैं और उनके पप्पू देवेंद्र यादव हैं जो वो जाते हैं पीछे से धीरे से वो पहले ही पैसा दे के बातचीत करके अपना सेटलमेंट करके आ जाते हैं। हमारा कोई सुनवाई नहीं होती है। उनके रिश्तेदार हैं, पप्पू यादव हैं, वही थाने पे पुलिस है अभी।
हमारे बगल में सुनीता देवी है और ये कुसमी बाजार की रहने वाली है। इन्हीं के ग्राम सभा के प्रधान ऋषिकेश यादव व देवेंद्र यादव इनकी पूरी संपत्ति अपने नाम से बैनामा करा लिए। इनके, इनका आरोप है कि इनके पति को भी वो लोग नागपुर में रखे हुए हैं और बेटे को वहीं रखे हुए हैं। वो लोग भय के वजह से गांव नहीं आते हैं और ये अपने मायके में जीवन बसर करती हैं। इनकी पूरी संपत्ति जो है वो लोग कुछ एग्रीमेंट के द्वारा, कुछ रजिस्टर्ड बैनामे के द्वारा अपने नाम से करवा लिए है और ये न्याय के लिए गुहार लगा रही है। क्या मामला है आपका?
वही महाराज जी का है न्यायालय प्रधान, मेरे ग्राम प्रधान ऋषिकेश यादव और उनके भाई देवेंद्र यादव लोग मेरे ससुर को बहला फुसला कर हमने पंचायत के लिए गए थे तो उस लोग समझे कि हमारी कड़ी समझ गए कम कौन पक्ष कमजोर है, इसके वजह से उन लोग बहला फुसला कर हमको कहे ठीक है रहो अपने घर में। ससुर के बोले कि इनका मतलब यहाँ पे कर दीजिए व्यवस्था रहने के लिए, गांव में अपना यहाँ करा रहेंगी और खेती बाड़ी कराएंगी। ससुर बोले ठीक है हम कर देंगे, अपना रहेंगी खेती बाड़ी करा के। आप बोले जब वहाँ जाना रहेगा ठीक है आ जाएगी। तो हमने बोले ठीक है चलो। तो फिर गए प्रधान जी बोले, फिर प्रधान ने अपने इथी से अपने समझा बुझा कर अपने जैसे भी ससुर को और मेरे हस्बैंड को पूरा खेती मेरा एग्रीमेंट करा लिए।
अच्छा, ये बताइए कि आपके ससुर से आपका आना जाना ससुराल में बातचीत है कि नहीं?
नहीं, ससुर ससुर से बात नहीं होती है, बच्चों से बात होती है सिर्फ।
बच्चों से बात होती है?
हाँ, दो बच्चे से बात होती है, एक लड़के।
बच्चों से बात होती है?
हाँ।
बच्चे क्या कहते हैं? बच्चे किस हाल में वहां पे हैं, किसके पास हैं?
वो मेरे पति के साथ रहते हैं और वो बच्चे न पढ़ रहे हैं न लिख रहे हैं, घर में रहते हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। वो उनकी भविष्य पूरी खराब हो रही है, तीनों बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं हमारे। वो भी
क्या आपने बच्चे से मिलने का चाहे बच्चों को वहां से बुलाने का कभी प्रयास किया?
हाँ, हमने बोले हमारे बच्चे दे दो, बोलते हैं यहाँ नहीं, हम बच्चे नहीं देंगे। वहाँ गांव के जो ग्राम प्रधान है ऋषिकेश यादव और देवेंद्र यादव, उनके भय से वो बोलते हैं कि नहीं गांव में रहेंगे तो हमारे बच्चों को मार, हमको भी बोलते हैं यहाँ पे आ जाओ, बाकी बोले हम नहीं आएंगे तो बोलते नहीं मार देंगे सब। मैं बोली ठीक है, हमको मरना मंजूर है पर हमारा खेती है दूसरा कोई नहीं लेगा।
अच्छा, क्या नागपुर में ऋषिकेश के पास ही आपके पति रहते हैं?
नहीं, ऋषिकेश तो यहाँ गांव में रहते हैं।
ऋषिकेश गांव में रहते हैं?
हाँ।
और गांव में भय की वजह से आपके पति नागपुर से आते नहीं हैं?
हाँ हाँ, वो इसीलिए पूरी संपत्ति वो ने लिखा लिए हैं भाई को, जैसे सब मेरे ससुर को बोले हैं कि अगर नहीं लिखे हुए तो दो चार लोग का मर्डर हो जाएगा।
अच्छा, मर्डर करने की बात कर रहे हैं?
हाँ, मर्डर करने की बात हुई है। मेरे ससुर मैं गांव पे जाती हूँ, वहाँ पे रहती भी थी।
तो आप गांव पे नहीं जाती हैं?
तभी जैसे कि घर में मेरे छब्बीस जनवरी के दिन तीन बजे करीबन रात में मेरे घर में लोग बोले दरवाजा वो ऐसे उठाने वाला उठा के और मेरे घर में घुस के मेरे लाइट पूरा ऑफ करके और मेरे घर में घुसे थे मारने के भेजे हुए थे। मैं ऋषिकेश यादव हो या चाहे देवेंद्र यादव हो चाहे मेरे ससुर जो भी हो, मेरे जिसके खिलाफ मेरे मेरे को मतलब वो है मेरी दुश्मनी है, वही सब लोग मतलब मैं भेजे थे। तो उसी दिन से हमारे भाई बोले कि नहीं ठीक है चलो अपने घर मायके में रहना और नहीं तो कोई मार देगा तुमको। तो उसी दिन से हम अपने मायके में रह रहे हैं। हमको टेंशन से भी तबीयत खराब हो गया था। तो
अच्छा, ये जमीन कब एग्रीमेंट या बैनामा उन्होंने किया था?
एग्रीमेंट तो वो दिसंबर में किए थे।
दिसंबर में किया। तो क्या पैसा मिला था टोटल? इसमें जो लिखा गया है कि पैसे भुगतान हुआ है,
वो तो पूरा टोटल बताइए दो करोड़ की संपत्ति है, तीन करोड़ की, और वो टोटल एग्रीमेंट पे लिखा है सिर्फ सात लाख में। कहाँ जहाँ तीन करोड़ की संपत्ति वो सात लाख में सिर्फ एग्रीमेंट कराए हैं।
तो क्या आपके ससुर जी जिनके नाम से संपत्ति है वो आपत्ति किए थे?
वो आपत्ति नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो डर गए हैं, इसलिए आपत्ति नहीं कर रहे हैं। वो एग्रीमेंट बोले वापस हम कर कर देंगे, पर फिर वो दो तीन बार हुआ थाने पे आए, बोले हाँ ठीक है, दरोगा जी बोले कि ठीक है आप एग्रीमेंट वो कर दीजिए, तोड़ दीजिए, अपने बहू को अपने साथ रखिए, पास रखिए, यहाँ रखना है चाहे वहाँ ले जाना है रहिए। बोले हाँ ठीक है हम एग्रीमेंट तोड़ देंगे, हम उसके बाद सुलह समझौता करके हम अपने बहू को अपने पास रखेंगे। हम हमारे बच्चे जो हैं वो वहाँ नागपुर रहते हैं, तो हमको हम हमारे बच्चे चाहिए, हमको न्याय मिले कि हमको रहने के लिए घर और हमारा खेती जो है हमको मिलना चाहिए कि हम रोड पे नहीं रहेंगे। हाँ, हमारा तो सब छीन लिए, तो मायके में तो गुजर होगा नहीं, भाई बाप कब को देखेंगे। तो हमको रोड पे नहीं, हमको रोड पे छोड़ दिए हैं सब। और डर की वजह से भाग गए बेच के, बाहर बाहर आए बेच के चले गए, किसी को पता भी नहीं चला कब आए कब बेच के चले गए। वो वो हमसे बोले थे कि हम एग्रीमेंट तोड़ने आएंगे, तो तो बाहर बाहर आए बेच के चले गए डर की वजह से। तो हम कहाँ जाएं, हमको भी तो जान के खतरा, हमको भी तो मार देंगे। ऋषिकेश जब वो माफिया है सब, ऐसे मर्डर बहुत कर चुके हैं सब। डर की वजह से गांव वाले पूरे दहशत में रहते हैं। गांव वाले कोई किसी की हिम्मत नहीं है कि गांव वाले सवाल उठाएं। मैं तो आगे बढ़ी हूँ तो हमको न्याय मिलना चाहिए। वो तो आज नहीं कल हमको कहीं भी पाएंगे तो मार देंगे सब। तो इसीलिए हम सबसे निवेदन करते हैं कि हमको न्याय मिले, हमारे बच्चे हमारे पास से आए और सब सुरक्षित रहें, हमको न्याय दिलाया जाए एक हफ्ते के अंदर, नहीं तो हम खुद आत्महत्या करेंगे अपना, क्योंकि ऐसे जीने से अच्छा तो इंसान मर ही जाए। मैं बहुत परेशान हुई, कितने दिनों से, महीनों से, सालों से परेशान हूँ, कोई कुछ नहीं हो पा रहा है। मेरे को गांव वाले बोलते हैं यहाँ नहीं जाओ वहाँ नहीं जाओ, खेत मेरे को नहीं जा, जाने देते हैं, सब बोलते हैं सब मार देंगे। ऐसे गांव का माहौल है, गांव वाले पूरे डरते हैं। ऐसे प्रधान होने का क्या मतलब है? प्रधान रहते हैं मतलब कि रक्षा करने के लिए, समझौता मान लीजिए गांव में झगड़ा लड़ाई जो भी होता पहले प्रधान के ही पास नहीं जा, जाया जाता है। तो प्रधान ही अब, अब हम गए तो हमारा खेती हड़प लिए पूरा बैनामा करा लिए। ऐसे नहीं होना चाहिए ना। गांव के प्रधान है, थाना पुलिस है, थाना पे जाने के बाद तो ऋषिकेश यादव है और उनके पप्पू देवेंद्र यादव है जो वो जाते हैं पीछे से धीरे से, वो पहले ही पैसा दे के बातचीत करके अपना सेटलमेंट करके आ जाते हैं। हमारा कोई सुनवाई नहीं होती है। उनके रिश्तेदार हैं पप्पू यादव हैं, वही थाने पे पुलिस है अभी। एक और रहते हैं वहाँ पे जो ये उनका नाम वो बोल वहाँ पे रहते हैं सब जो सब मिले हुए हैं सब।
तो ये कुसमी बाजार की सु, सुनीता देवी है और सुनीता देवी अपने मायके में रहती है। इनका आरोप है कि इनके ससुर की सारी संपत्ति जो करीब दो से तीन करोड़ बताई जा रही है, वहां के एक प्रधान जिनका इनको कहना है कि भूमाफिया है ऋषिकेश यादव, देवेंद्र यादव, पूरी संपत्ति अपने कब्जे में ले ली है, एग्रीमेंट करवा लिए हैं और पुलिस के भय से ये लोग थाने पे नहीं जाते हैं और इनके पति उनके भय के वजह से नागपुर में अपने बच्चों के पास रह रहे हैं।